रात में आठ वजे के बाद नहीं खाने चाहिए कार्ब्स ये एक मिथक है सच नहीं रात को आठ वजे के बाद कहते हैं कि काबस नहीं खाने चाहिए इससे वजन बढ़ता है लेकिन ये भी एक मिथक है 70 फीजदी खाना और 30 फीजदी आप किस तरह की एक सरसाइज कर रहे हो मायने रखता है लोग जिम जाकर अपना पसीना बहाते हैं और फिर बाद में अपनी पसंद का खाना खा लेते हैं ऐसे में आपके द्वारा बन की गई कैलोरीज एक बराबर हो जाती है ये बहुत ही बेकार का मिथख है कि जिम जाने और वहां जाकर प्रोटीन लेने से आपका मसल मांस बढ़ता है और वो जन कम होता है जिन लोगों के साथ ऐसा नहीं होता वो सच्चाई से वाकिफ है कि क्यों प्रोटीन से मसल मांस बढ़ना एक मिथख है Supplements कभी भी आपका fat कम नहीं करते हैं आई ये muscle months बढ़ाते हैं लेकिन केवल 10% दी ही ये काम करते हैं Supplements के साथ आपको अपनी diet पर भी गौर करने की जरूरत है अगर आप सच में fat कम करना चाहते हैं तो राद को 8 बजे के बाद कहते हैं कि काबस नहीं खाने चाहिए इससे वजन बढ़ता है लेकिन ये भी एक मिठक है अगले दिन अगर आप जिम जा रहे हैं और 16 एक सरसाइज कर रहे हैं तो इसके लिए आपको एनरजी की जरूरत है जो आपको काबस और प्रोटीन से मिलेगी केवल कैलोरीज के बारे में सोचना और फिर उसे अपनी diet में शामिल करना सही विखल्प नहीं है जंक फूड लेकर आप अगर सोच रहे हैं कि आपने कैलोरी पूरी ले ली है दिन की तो गलत है आपकी diet पूरी तरह से carbohydrates, फैट और प्रोटीन से भरी हो वो भी healthy वाले अगर आप फैट को अपनी diet में ज्यादा शामिल करते हैं तो ये मत सोचे कि आपका वजन बढ़ेगा अच्छे फैट्स वाले कई खाद्य पदार्थ हैं जिन्हें diet में शामिल करके आप अपनी body को वो सभी अच्छे फैट्स दे सकते हैं जिसकी उसको जरूरत है तो अगली बार अगर आप वजन घटाने का प्लान कर रहे हैं तो एक सर साइज तो करें लेकिन सही diet भी अपने आवार में शामिल करें जितने भी मिथट आपको बताएं हैं उन पर एक बार गौर जरूर करें